हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज हम देखेंगे कि Instrument cluster में जो warning लाइट होती है उसका क्या क्या मतलब होता है, सारी warning lights का क्या मतलब होता है। तो जैसे ही हम चाबी चाबी लगाते हैं इसमें, इसको चालू करते हैं, तो फर्स्ट फर्स्ट स्टेप में ये सारी Lights हाईलाइट रहती हैं जब तक इंजन स्टार्ट नहीं होता है। तो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले ये जो ऊपर वाली Lights है येलो कलर की, इसको हम इंजन Lights कहते हैं, इंजन इमरजेंसी सिस्टम। ये इंजन के बारे में बताती है, उसकी हेल्थ कंडीशन के बारे में। अगर इंजन में कोई भी इशू है, कोई भी उसकी वायरिंग लूज है या और किसी तरह की हीटिंग इशू है, कोई और प्रॉब्लम है, तो ये लाइट ब्लिंक करती है, ऑन रहती है इंजन चालू करने के बाद भी। तो जब कभी ऐसी लाइट हमें दिखे इंजन चालू करने के बाद चलाते टाइम गाड़ी को, तो हमें सबसे पहले इसको सर्विस सेंटर में दिखाना है, नियरेस्ट सर्विस सेंटर में, ताकि इसकी सही प्रॉब्लम का डायग्नोसिस हो सके और उसको रेक्टिफिकेशन किया जा सके। सेकंड हम देखते हैं जो दूसरे नंबर पे है रेड कलर की है, इसको हम बैटरी Lights कहते हैं। तो इसकी बैटरी में कोई प्रॉब्लम है, बैटरी की हेल्थ में कोई इशू है या कोई वायरिंग लूज़ है, बैटरी चार्ज नहीं है, तो उस केस में ये हाईलाइट रहता है इंजन चालू करने के बाद भी। तो इस केस में हमें देखना है, पहले फिजिकली हम एग्जामिन एग्जामिन कर सकते हैं कि इसकी कोई वायरिंग तो लूज़ नहीं है, कोई नट तो लूज़ नहीं है इसका, या किसी तरह का लीकेज तो नहीं है बैटरी में। इसकी फिजिकल कंडीशन अगर हमें ओके लगती है, फिर भी ये लाइट, ये warning साइन नहीं जाता है चालू इंजन में भी, तो हमें फिर से वही करना है, हमें नियरेस्ट सर्विस सेंटर में इसको दिखाना है, चेकअप करवाना है इसका और इसको रेक्टिफाई करवाना है। तीसरा ये जो साइन है, ये साइन है हमारा इंजन ऑयल का। तो ये इंजन ऑयल की कंडीशन के प्रेशर के बारे में बताता है कि इंजन ऑयल में कितना है, क्वांटिटी है नहीं है, किस तरह से वो काम कर रहा है, लुब्रिकेंट ठीक से कर रहा है नहीं कर रहा है। तो इस केस में अगर ये ऑन रहता है ड्राइविंग के टाइम पे, गाड़ी चालू के होने के बाद भी, तो हमें समझ जाना है कि हमें इंजन ऑयल में कोई प्रॉब्लम है और इसको चेक कराना है। इसका गेज देख के क्वांटिटी कम है ज़्यादा है वो सब चेक करके फिर इसको रेक्टिफाई करके ही चलवाना चलाना है गाड़ी को, उससे पहले नहीं चलाना है। चौथा जो साइन है हम देखते हैं, ये स्टीयरिंग लॉक का जो साइन दिखा रहा है येलो कलर का, पावर स्टीयरिंग का साइन दिखा रहा है। तो ये पावर स्टीयरिंग अगर कभी किसी वजह से काम नहीं करता है गाड़ी का, चलती गाड़ी में भी साइन ये दिखाता है, तो कोई ना कोई प्रॉब्लम है पावर स्टीयरिंग में। उसके लिए हमें फिर से वही करना है, इसको चेक करना है, बंद करके चालू करके अगर साइन चला जाता तो ओके है, नहीं तो फिर इसको भी हमें चेक कराना है नियरेस्ट सर्विस सेंटर में। कभी कभी क्या होता है कि चलती गाड़ी में हमारा इंजन बंद हो जाता है, तो उस टाइम पे भी ये साइन दिखाता है हमें स्टीयरिंग लॉक का, तो उसका मतलब ये है कि आपकी गाड़ी बंद हो गई है, गाड़ी गियर में है, तो हम उसको फिर से चालू कर सकते हैं, तो ये साइन चला जाता है।
और इस तरह से अगर कभी वैसे ही दिखाता है, चलती गाड़ी में भी दिखा रहा है, इंजन चालू है फिर भी दिखा रहा है, तो ये कोई प्रॉब्लम हो सकती है गाड़ी के अंदर, तो उसको हमें चेक करवा लेना है जल्द से जल्द। और ये पांचों साइन जो है वो सीट बेल्ट का है। अगर हम सीट बेल्ट नहीं लगाते हैं गाड़ी में, चलती गाड़ी में 20 किलोमीटर की स्पीड से ऊपर, तो ये हमें अलार्म देने लगता है, गाड़ी में एक अलार्म आता है और ये साइन ब्लिंक करते रहता है जब तक हम सीट बेल्ट नहीं लगा लेते हैं। और नीचे ये जो ब्रेक की लाइट आ रही है, ये हमें ब्रेक दिखाती है। अगर हमारा ब्रेक कोई काम नहीं कर रहा है प्रॉपरली तो उसकी वजह से लाइट जलती है। और अगर हमने हैंड ब्रेक लगाया हुआ है गाड़ी में तो भी लाइट जलती है। जैसे कि अभी मैंने हैंड ब्रेक लगाया हुआ गाड़ी में तो इसलिए लाइट ब्लिंक कर रही है। और जब हम इसको रिलीज़ कर देंगे हैंड ब्रेक को तो लाइट बंद हो जाएगी। अगर फिर भी गाड़ी में, चलती गाड़ी में भी लाइट चालू है तो हमें समझ लेना चाहिए कि हमें इसके ब्रेक में कोई प्रॉब्लम है। हमें इसको ब्रेक को चेक करना चाहिए प्रॉपरली, लग रहा नहीं रहा, लग रहा है पैर वाले ब्रेक। और अगर हमें कोई शिकायत, अगर फिर भी हमें समझ में नहीं आ रहा है कि ब्रेक तो ठीक लग रहे हैं, तो भी हमें इसे चेक करा लेना। हो सकता है इसके इंटरनल इलेक्ट्रॉनिक्स में कोई प्रॉब्लम आ गई हो, सिस्टम काम ना कर रहा हो, जिसकी वजह से ये लाइट ब्लिंक कर रही है आपकी। तो फ्रेंड्स ये थे, बाकी इसमें कुछ साइंस और होते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि ये इंडिकेटर साइन आता है, हम राइट का इंडिकेटर देते तो ये आ जाता है, एक ही लेफ्ट में इंडिकेटर देते तो ये आ जाता है, हमारा लेफ्ट में ब्लिंक करने लगता है ग्रीन कलर में। और एक हज़ार लाइट जब हम ऑन करते हैं तो ये दोनों एक साथ ब्लिंक करते हैं। तो ये हमें इमरजेंसी में या कहीं पार्किंग में रोड साइड हम गाड़ी खड़ी करते हैं, वहाँ हम इसको यूज़ करते हैं। तो ये सारे साइंस हमारे जो Lights है, warning lights, इस तरह से इनका मतलब होता है। और यह इन्हें हमें ध्यान देना, हमें इनको अच्छे से ध्यान देना है कि चलती गाड़ी में कोई भी warning लाइट ना जलती रहे। अगर कोई जलती है तो हमें जल्द से जल्द उसको चेकअप करवाना नियरेस्ट सर्विस सेंटर में, उसके उसके बाद ही हमें अपनी गाड़ी को यूज़ करना है, नहीं तो काफ़ी रिस्की हो सकता है ये। और इसमें जो रेड कलर के साइन है तीन, बैटरी वाले, इंजन ऑयल वाले और सीट बेल्ट वाले, ये तो काफ़ी रिस्की है, जैसे कि इसका कलर इंडिकेट कर रहा है। तो इसको तो सबसे पहले हमें प्राइमरी फोकस करना है कि इसको ठीक कराने के लिए हम जल्द से जल्द सर्विस सेंटर में दिखाएं गाड़ी को। और ये जो स्टीयरिंग लॉक है, पावर लॉक, और जो इंजन का साइन है येलो कलर में, तो ये थोड़ा सेकेंडरी हो जाता है कि कुछ टाइम तक हम चला सकते हैं, फिर भी हमें ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है। इसको भी साथ साथ ही अगर कोई साइन ऐसे दिखता है तो हमें सर्विस सेंटर में चेक करा लेना है क्या दिक्कत है। और ये जो हैंड ब्रेक का साइन है, कई बार क्या होता है कि हम हैंड ब्रेक रिलीज़ कर देते हैं, जैसे कि हैंड ब्रेक यहाँ लगे हुए हैं, अगर मैं इसको रिलीज़ कर देता हूँ लेकिन ये पूरा रिलीज़ नहीं होता है, किसी वजह से आधा ही रिलीज़ होता है। मान के चलिए यहाँ बीच में अटक गया ये, हमने जल्दबाजी में ध्यान नहीं दिया और ये रिलीज हुआ नहीं पूरा, फिर भी साइन दिखाता रहता है dashboard में। तो इसका मतलब हमें फिर से चेक कर लेना एक बार कि ये पूरा रिलीज हुआ है कि नहीं हुआ। अगर ये पूरा रिलीज कर देते हैं हम, पूरा नीचे तक चला जाता है। उसके बाद भी अगर ये नहीं जाता है तब प्रॉब्लम है। अभी देखिए जैसे चला गया है, रिलीज़ कर दिया मैंने तो जा चुका है साइन। और ये बाकी साइन भी जितने दिख रहे हैं हमें पाँच, ये भी चले जाएंगे। एक बार मैं इंजन को स्टार्ट करता हूँ, दिखाता हूँ। ये देखिए सारे साइन चले गए हैं, सिर्फ एक साइन रह गया है वार्निंग लाइट, जो कि सीट बेल्ट का है। मैंने सीट बेल्ट नहीं लगाई अभी, तो इसलिए वो दिखा रहा है। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इसमें जो इन्फॉर्मेशन है काफ़ी यूजफुल हो सकती है अगर आपके साथ कभी कोई प्रॉब्लम आ जाए ऑन साइट ड्राइविंग के टाइम पे। तो प्लीज़ ध्यान रखें, बी सेफ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Okay, bye bye.